प्रेगनेंसी में महला के सरीर में आने वाले जो सारे रिक बदलाव होते हैं वो सभी में एकदम अलग अलग होते हैं किसी महला के नाभी एकदम उबरी होई नजर आती है तो किसी की नाभी जो होती है वो एकदम अंदर की तरफ कुशी होई होती है लेकिन क्या प्रेगनेंसी के दौरान नाभी में आने वाला ये जो बदलाव है वो गर में लड़का या लड़की होने का पता लगाने में भी मदद कर सकता है नमस्का दोस्तो मैं कुस्बूत ओमर एक वाफ फिर से स्वागत करती हूँ आपका प्रेगनेंसी से रिलेटर एक और नई वीडियो में जहां पर आज का वीडियो आपके लिए एक वाफ फिर से बहुत ही जादा स्पेसल होने वाला है क्योंकि आज के वीडियो में हम जानेंगे कि प्रेगनेंसी के दौरान कुछ गर्बती मेलाओं को उनकी दूसरी से तीसरी दिमाई के दौरान उनकी नाभी के आसपास का जो एरिया होता है उसमें डर्द, चोबन या रेडनेस क्यों होती है इसके पीछे क्या कारण है और क्या pregnancy के दोरा नाभी का अंदर होना या बाहर होना गर में लड़का या लड़की होने का संकेत होता है अगर आपके मन में भी ऐसा कोई सवाल चल रहा है और आप भी जानना चाहती है कि किसी मेला की जो नाभी होती है वो अंदर की सैड में क्यों होती है और कई सारी मैलाओं के जो नाभी होती है वो बाहर की तरफ ओवर कर क्यों आती है किया इस सही में लड़का या लड़की होने का अन्मा लगाया जाय सकता है तो friends इन सारी बातों को जानने के लिए आपको वीडियो में अंतक बनी रहना है जिससे के आपको पूरी जानकारी मिल सके और अगर बात में वीडियो देखने के बाद आपको पसंद आता है ये जो इन्फोर्मेशन है वो आपको अपने लिए यूज़पू लगती है तो देखे friends बैसे तो pregnancy के दोरान गर्बती मेला के जो ultrasound किये जाती है उनके दोरा भी आप गर में लड़का या लड़की होनी का पता लगा सकती है लेकिन जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि हमारे देश में गर्बती मेला के गर में पल रहे बच्चे का लिंक पर इचड़ करना कानूनन अपराद है और इसलिए मेरा चैनल या फिर मेरा ये वीडियो ऐसे किसी भी लिंक पर इचड़ को बड़ावा नहीं देता है मैं केवल आपके सारीरिक बडलावों के आधार उपर आपको गर में लड़का या लड़की होने के कुछ अनुमान, कुछ संकेत आपको बताना चाहती हूँ जो कि प्रत्यक गर्बती मेला की प्रेगनेंसी में एकदम अलग-अलग होते हैं क्योंकि प्रेगनेंसी की जो सिम्टम्स होते हैं वो प्रत्यक मेला में अलग-अलग होते हैं यह सब जानने से पहले हम जानती हैं कि प्रेगनेंसी के दौरान कुछ गर्बती मेलाओं को उनकी नाभी के आसपास की एरिया में दर्द क्यों होता है सबसे पहला कारण है सारेरिक बतलाव जी आपने जैसी आपकी प्रेगनेंसी की दूसी तमाई लगती है तो इस दोरान क्या होता है कि आपके गर्बा से में आपका जो बच्चा है उसका साइज बढ़ना शुरू हो जाता है और जब आपके बच्चे का साइज बढ़ता है तो उससे क्या होता है कि आपके पेट की जो मास्पेस यहां है उनमें खिचावाना शुरू हो जाता है और इसी बज़े से कई वार कुछ मैलाओं को उनकी नापी के आसपास बहुत जादा दर्द मैसूस हो सकता है इसलिए ऐसा होने पर आपको परेशार नहीं होना है आप कोसिस कीजिए कि थोड़ा कम कीजिए और जब भी आप चलती है आपका पेट ज्यादा बढ़ गया है तो आपको अपने पेट को सपोर्ट दे करी कुछ काम करना है या फिर ज्यादा चलना फिरना है क्योंकि जब आपके पेट नीचे के तरफ जुक जाता है तो इससे क्या है कि आपके पेट का जो दवाब है वो आपकी नाभी पर पढ़ता है और इसलिए आपको दर्द मेशूद हो सकता है दूसरा कारण है उबरी हुई नाभी होना प्रेगनेंसी के दूसरी तिमाही से ही क्या है अधिकांस 90% मेलाओं का पेट बढ़ना शुरू हो जाता है क्योंकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि सभी मेलाओं का पेट दूसरी तिमाही में ही बढ़े कुछ मैलाओं का पेट उनके तीसरे महीने से हलका हलका दिखाई देने लग जाते वही कुछ मैलाओं का पेट जो है चटवे महीने से दिखना सुरू होता है वही कई सारी महीला ऐसे भी है कि लगवक 6 महीने तक उनका पता भी नहीं चलता है जब आपका पेट वढ़ना शुरू होता है तो इससे क्या कि आपकी नाभी पर दवा पढ़ने की वज़ा से आपकी नाभी उभर कर बाहर आ जाती है और ऐसी कंडिशन में अगर आपकी ये पहली प्रेगनेंसी आपको पता नहीं है और इस दोरान आप जब भी बाहर जाते हैं कुछ टाइट कपड़े पहल लेती है तो इससे क्या होता है कि आपकी नावी जो होती है जैसे कि ये आपकी नावी है इस पर आपने टैट कप्ड़े अगर पहने है तो उससे क्या है ऐसे खिचाब होता है ऐसे घरसन होता है जब आपकी नावी पर ऐस तर ऐसे कप्ड़ों का दबा पड़ता है तो उससे क्या है पीसी स्ट्रेच को सुरू होती है, तभी से ही आपको एक नंबर बड़े कपड़े पहन कर ही रहना है, यानि कि थोड़े से डीले डाले कपड़े पहनना है, जिससे कि आपके बॉड़ी एकदम से कमफर्टिवल फील करें, तीसरा कारण है आतों में इंफेक्शन होना, अबरागट होना, लूज मोसंस हो जाना और इन सब के साथ साथ आपको बुखार भी आ सकता है, और फ्रेंज प्रेग्डेंसी के दौरान जब आपको आपको बारबार लूज मोसंस होते हैं, उल्टीमितली होने लग जाती है, तो इससे क्या है कि आपके पेट पर एकदम से मेलाओं का पेट बढ़ना शुरू हो जाता है, तो इस तैम क्या होता है कि आपका गरवा से जब बढ़ता है, आपके बच्चे का साथ बढ़ता है, तो आपका गरवा से बढ़ता है, और अकसर गर में जो बच्चा होता है, वो नाभी के आसपास रहता है, और जब उसका सा प्रेगनेंसी के दौरान दूसरी तिमाही से ही आपको अपनी नाभी के अंदर एक से दो बूद फोकोनट ओयल या सरसों के तेल की डाल लेनी है इससे क्या है कि नाभी के आसपास की जो इसकी में उस पर जो खिचाव आ रहा है उसमें नमी बनी रहेगी इससे आपको दर्द म मनी रहेगी तो उसके आसपास की जो मसल्स में दर्द हो रहा है उसमें भी आपको रहत मिल जाएगी पाच्वा कारण है अंबिलकल हरनिया प्रेगनेंसी के दौरान कुछ गरबती मेलाओं को वैसे अंबिलकल हरनिया होना एकदम नॉर्मल बात है जब आपको अंबिलकल हरन आ गई है आपकी नाभी सूजी सूजी नजर आ रहे हैं उसमें बहुत ज्यादा दर्द हो रहा है और डालने के बाद भी इस दर्द में आपको आराम नहीं मिल रहा है तो आपको तुरंति अपने डॉक्टर से संपक्र कर लेना चाहिए इसके समय रहते इसका इलाज किया जा स लिए उसके बाद से आपको ऐसे कपड़े पहने एकदम से डीले डाले जिसे कि आपके पेट पर किसी भी तरह का दवाप ना आई दूसी दूसी तिमाई के दौरान से ही आपको अपनी जो नाभी है उसमें सरसों का ते लिए पर कोकोनेट ओयल की एक से दो बूल हर रोज ड सरसों का तेल या जो भी ओयल आपको सूट करता उस तेल की अच्छे से हलकेलकी हातों से मसाज करने हैं अब हम बात करते हैं लिंक पर इचड़की प्रेग्नेंसी के दौरान अगर आपकी नाभी में किसी तरह का बदलाव आ रहा है अनाभी अंदर है या बाहर है तो इस से जो नाभी है वो एकदम अंदर गुसी रहती है बले उनके पेट का साइज बर जाता है लेकिन नाभी अंदर की तरफ ही होती है तो ऐसा माना जाता है जिन मेलाओं की प्रेग्नेंसी की तीसी तिमा यानि 8-9 महीने के दौरान नाभी अभर का एकदम बाहर आ जाती है यानि बैली बटन जो है वो बाहर आ जाता है तो इसे गर में लड़का होने का सबसे सथीक लक्षर माना जाता है और जिन मेलाओं की जो नाभी है वो अंदर की तरफ गुसी रहती है कुछ इस तरह से तो इसे गर में लड़की होने का सबसे सथीक संकित माना जाता है प्रेगनेंसी की दोरान ऐसे कई सारे सारे बदलाव आपके सरीर में आती हैं जिनने अगर आप ठीक से समझ लेती हैं तो आप बिना किसी टेस्ट के बिना किसी की मदद दिये हुए घर बैटे अपने गर में लड़का या लड़की होने का अनुमार बड़ी ही आसानी से लगा सकती हैं उम्मीद करते हुए वीडियो देखने के बाद प्रेगनेंसी में आपके लिए यूसफुल जरूर रहने वाला है अगर वीडियो देखने के बाद आपको पसंद आता है तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड सोले टिपस में सेहर करना ना तो चलिए फ्रेंस मिलती हैं ऐसी एक नई वीडियो में तब तक के लिए खुश रहें स्वस्त रहें और अपनी प्रेंगनेंसी को अच्छे से एंजॉय करें नन्यवाद